Lifestyle of animals यानी कि animals की ज़िंदगी कैसी होती है, वो किस तरह से रहते हैं, किस तरह से ब्रीथ करते हैं, क्या क्या खाते हैं, किस तरह से मूवमेंट करते हैं और क्यों मूवमेंट करते हैं, ये सब चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। There are variety of plants and animals on planet earth हमारे अर्थ पे कई तरह के प्लांट्स और animals हैं। Animals found on this planet are very diverse in nature जो इस प्लानट पर प्लान animals हैं, वो बहुत अलग अलग तरह के होते हैं। Different creatures have different food and feeding habits और अलग अलग जानवरों की अलग अलग खाने की हैबिट्स हैं, आदतें हैं, उनका तरीका अलग है और वो खाना भी अलग अलग खाते हैं। Modes of locomotion and many other characteristics और उनके चलने फिरने का मूवमेंट करने का तरीका अलग है और कई सारे अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी कि और भी कई सारी अलग अलग आदतें हैं। फीडिंग हैबिट्स यानी कि वो कैसे खाते हैं और क्या चीज़ें खाते हैं। Like every living being animals also need food to get energy and stay healthy जैसे हर एक लिविंग uh, एनिमल के लिए खाना ज़रूरी है किस लिए? एनर्जी के लिए और हेल्दी रहने के लिए, उसी तरह जानवरों को भी है। Animals differ from each other in feeding habits सभी animals जो होते हैं उनकी फीडिंग हैबिट्स एक दूसरे से अलग होती है। Their feeding habits depend on the type of food they eat और ये चीज़ उनकी फीडिंग हैबिट्स जो हैं, यानी कि वो किस तरह से खाते हैं, ये उनके खाने पर डिपेंड करता है, उनके फूड पर डिपेंड करता है कि उनका खाना है कैसा। Their mouth parts are also according to the type of food they eat और उनके मुंह का जो हिस्सा है वो भी उसी तरीके का होता है जिस तरह का वो खाना खाते हैं। सबसे पहले हैं रोडेंट्स। अब रोडेंट्स कौन होते हैं? Animals like squirrels, mouse, rabbits are rodents. जैसे कि स्क्विरल्स हैं यानी कि गिलहरी हैं, चूहे हैं, खरगोश हैं, ये इन्हें रो, इन्हें रोडेंट्स कहते हैं। They have sharp front teeth. इनके आगे के जो दांत होते हैं वो बहुत शार्प होते हैं। नो सीड्स एंड फ्रूट, किस लिए? ताकि वो सीड्स को कुतर सके, फ्रूट्स को कुतर कुतर के खा सके। नेक्स्ट है लैंड animals. अब लैंड पर कौन कौन से animals हैं? Plant eating animals like cow, goat, sheep, deer are called herbivores. अब लैंड पर जो कुछ animals हैं जो क्या खाते हैं, हरी चीज़ें खाते हैं। प्लांट ईटिंग animals हैं जैसे कि काउ है, गोट है, ये सब क्या खाते हैं? पेड़ पौधे, प्लांट्स खाते हैं, तो ये इन्हें हार्बीवोर्स कहते हैं। Their teeth are well suited to eat grass and plant. तो उनके टीथ इस तरह के होते हैं कि वो घास को अच्छे से चबा के खा सकें। They have sharp front teeth to bite the leaves and उनके जो फ्रंट टीथ है वो बहुत शार्प होते हैं ताकि वो लीव्स को अच्छे से बाइट कर सकें। And strong flat grinding teeth, और जो उनके पीछे के दांत होते हैं वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होते हैं ताकि वो अच्छे से खाने को चबा सकें।
Animals like wolf, lion and tiger eat flesh of other animals. अब ये जो जानवर हैं जैसे कि वॉल्फ है, लॉयन है, टाइगर है, ये दूसरे जानवरों का फ्लैश यानी कि मांस खाते हैं। They are called carnivores और इनको क्या कहते हैं? कार्निवोर्स कहते हैं। These animals have sharp pointed and curved front teeth. इनके कैसे होते हैं? आगे के दांत काफ़ी शार्प होते हैं, पॉइंटेड होते हैं, यानी कि बिल्कुल पैने से होते हैं और कर्व्ड थोड़े से मुड़े हुए होते हैं। टू टीयर द फ्लैश, ताकि वो मांस को टीयर यानी कि फाड़ सके। And strong grinding teeth to crush the bones, और जो उनके ग्राइंडिंग टीथ यानी कि पीछे के जो दांत होते हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं ताकि वो अच्छे से बोन्स को क्रश कर सके, तोड़ सके। Animals like bear, dog and crow eat both plant and flesh of animals. अब ये जो जानवर हैं जैसे कि बियर भालू है, डॉग है या कौवा है, ये जो हैं ये फ्लैश और प्लांट दोनों चीज़ें खाते हैं। They are called omnivores, और ऐसे जानवरों को क्या कहते हैं? ओमनीवोर्स, यानी कि जो प्लांट भी खाते हैं और फ्लैश भी खाते हैं उनको क्या कहते हैं? ओमनीवोर्स। नेक्स्ट है स्केवेंजर्स। अब स्केवेंजर्स कौन होते हैं? Animals like hyena and jackal feed on the flesh of dead animals. अब ये ऐसे जानवर हैं जो डेड animals यानी कि जंगल में जो जानवर मर जाते हैं ये उनके बचे हुए मांस को खाते हैं। They are called scavengers, इन्हें स्केवेंजर्स कहा जाता है। They help in keeping the forest clean. ये किस चीज़ में मदद करते हैं? फॉरेस्ट को साफ रखने में, क्योंकि जो बचे हुए जो मरे हुए जानवर होते हैं ये उनको खा लेते हैं, जिसकी वजह से जंगल में एक तरह से सफाई हो जाती है। नेक्स्ट है aquatic animals. Whale and shark feed on algae, plankton and small fishes. अब वेल और शार्क जो हैं ये एल्गी एल्गी प्लैंकटन और स्मॉल फिशेस को खाते हैं, यानी कि जो छोटी मछलियाँ होती हैं या जो प्लैंकटन होता है। प्लैंकटन क्या होता है? जैसे कि जब कुछ जानवर मर जाते हैं तो उसके बाद वो क्या होते हैं, पानी की सतह पर आ जाते हैं ऊपर, तो ये उनको भी खाते हैं। कार्निवोरस फिश ईट अर्थवॉर्म्स। अब फिशेस भी अलग अलग है, जैसे कार्निवोरस फिश है, कार्निवोरस अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया था कि वो कौन होते हैं, जो जानवरों को खाते हैं यानी किसी और का मांस खाते हैं। तो कार्निवोरस फिश जो होती है वो अर्थवॉर्म्स को, लार्वा ऑफ मॉस्किटोज यानी कि जो मॉस्किटो के अंडे होते हैं, fruit flies and other fishes, ये दूसरी फिशेस वगैरह को खाते हैं। अब हार्बीवोरस फिश होती हैं उनमें कुछ, तो हार्बीवोरस फिश क्या खाती हैं? Eat peas, cucumber and potatoes, यानी कि जो पानी के अंदर जो प्लांट्स होते हैं ये उनको खाते हैं। अब एक नई तरह के फिशेस भी हैं, लिमनीवोरस फिश। अब ये लिमनीवोरस फिश जो होती है also known as mud eaters, इनको मड ईटर्स कहा जाता है। Mud eaters means they feed on algae and micro organism, यानी कि जो छोटे मोटे कीड़े जो होते हैं पानी के अंदर ये उनको खाती हैं।
नेक्स्ट है बर्ड्स। अब बर्ड्स क्या करते हैं? Birds have beaks and claws to catch और ईट देयर फूड. उनकी बीक होती है यानी कि चोच होती है और क्लॉज यानी कि उनके पंजे। वो किस लिए काम आते हैं? खाने को पकड़ने और खाने के लिए। Some birds eat flesh only. कुछ जान, कुछ जो बर्ड्स है वो सिर्फ मांस खाते हैं। Whereas some others feed on plants and fruits, और कुछ प्लांट्स और फ्रूट्स को खाते हैं। Eagles and vultures have strong and hooked beak to tear the flesh. अब जो ईगल्स हैं और वल्चर्स हैं, इनके जो टीथ होते हैं वो काफ़ी नुकीले से होते हैं और हुक जैसे होते हैं, यानी थोड़े से मुड़े हुए होते हैं इनकी बीक जो होती है, तो वो फ्लैश को आराम से खा सकते हैं। Pigeons and sparrows have strong hard, अब जो पिजन है, स्पैरो है, इनके बहुत ही स्ट्रॉन्ग और हार्ड और शॉर्ट बीक्स होती हैं टू ईट ग्रेन्स, ताकि वो ग्रेन्स को खा सके। ग्रेन्स यानी कि गेहूँ वगैरह जो होते हैं, अनाज को खा सकें। Parrots have curved beak beaks to crack seeds, nuts and fruits. अब जो पैरट्स होते हैं उनकी चोच जो होती है वो थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है ताकि वो सीड्स को, नट्स को या फ्रूट्स को खा सकें। Swallows have, have short and broad beaks to catch the flying insects. कुछ स्वेलोज होती है, ये क्या करते हैं, ये क्या खाते हैं, इनकी जो बीक होती है थोड़ी सी ब्रॉड होती है, थोड़ी सी फैली हुई होती है ताकि वो कैच कर सके फ्लाइंग इंसेक्ट को, यानी कि उड़ते हुए जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको खाती है। The woodpecker has a chisel shaped beak to make the hole in the tree to find the food. अब वुडपेकर क्या करती है, इसकी जो बीक होती है वो थोड़ी सी नुकीली होती है, जिससे वो क्या करती है, वो पेड़ की जो ऊपर की लेयर होती है उसमें छेद कर पाए और उसमें से वो अपना फूड ढूंढती है। उसमें क्या फूड होगा, यानी कि उसमें जो कीड़े होते हैं ये उनको खाती है। Next is insect. Most insect feed on plants and other insect. अब कई सारे इंसेक्ट जो हैं वो प्लांट्स खाते हैं या दूसरे इंसेक्ट को खाते हैं। इंसेक्ट आर इंपॉर्टेंट पॉलिनेटर्स, और आपको पता है कि इंसेक्ट क्या होते हैं, पॉलिनेटर्स भी हैं। They help flowers, fruits, vegetables and other plants spread and grow. ये किस चीज़ में हेल्प करते हैं, हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि ये फ्लावर्स और फ्रूट्स को या वेजिटेबल्स को ग्रो करने में हेल्प करते हैं, क्योंकि ये पॉलिनेटर्स होते हैं, इनकी वजह से पॉलन एक प्लांट से दूसरे प्लांट तक पहुंच पाता है। Most spiders eat only living और freshly killed food after trapping their prey in the web. कई सारे जो स्पाइडर्स हैं वो क्या खाते हैं, फ्रेशली किल्ड यानी कि जो उसी वक्त उन्होंने मारा होता है ऐसा फूड का, ऐसा शिकार करना पसंद करते हैं। प्रे क्या होता है, शिकार। जैसे कि आपने देखा भी होगा मकड़ी में जो है, जब मकड़ी जाला बनाती है तो वो क्या करती है, उसमें कोई भी जो कीड़ा है वो फंसता है तब वो उसको खाती है अपने वेब में। वेब क्या होता है, जाल में। Insect like butterfly suck nectar from flowers. अब इंसेक्ट जैसे कि बटरफ्लाई है, ये क्या करती है, ये फ्लावर्स के नेक्टर यानी कि रस को पीती है।
नेक्स्ट है ब्रीदिंग। अब कैसी कैसी ब्रीदिंग है, अब दूसरा टॉपिक स्टार्ट हो गया। अभी तो हमने फीडिंग के देखा था कि क्या क्या खाते हैं, अब कैसे सांस लेते हैं। Breathing is the process of taking in oxygen and giving out carbon dioxide. आपको पता है ब्रीदिंग क्या होती है, जिसमें सभी लिविंग बींग्स जो हैं वो ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। To keep their systems working all animals need energy. अब जितने भी animals हैं उनको अपने सिस्टम को काम करवाते रहने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। Oxygen burns the food within their bodies. और ऑक्सीजन क्या काम करती है, खाने को बॉडी के अंदर ब्रेक करने में हेल्प करती है। And release energy for different activities, और एनर्जी को रिलीज करती है अलग अलग एक्टिविटीज़ के लिए। Mammals, reptiles and birds breathe through lungs. अब जो मैमल्स होते हैं यानी कि जो अंडे नहीं देते ऐसे जानवर, और रेप्टाइल्स यानी कि जो रेंग के चलते हैं, and birds breathe through lungs, ये सब किससे सांस लेते हैं, लंग्स से। Air is taken in through nose, अब वो सांस कहाँ से लेते हैं, नाक से सांस लेते हैं, एंड रीचेस the lungs, और फिर वो कहाँ तक जाएगा, अब नाक से सांस जाती है लंग्स तक थ्रू the wind pipe, एक विंड पाइप होती है उसके through. Mammals have two blood vessels, mammals में दो ब्लड वेसल्स होती है यानी कि खून की नलियाँ होती हैं। When the air reaches the lungs, जब एयर जो है, हवा जो है वो लंग्स तक पहुंचती है, and exchange of gases takes place, तब क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ा जाता है और ऑक्सीजन को ले लिया जाता है between the air and the blood vessel. The blood in the lungs absorb oxygen, अब जो ब्लड होता है लंग्स में वो ऑक्सीजन को अब्जॉर्ब कर लेता है हवा से, and gives up carbon dioxide, और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देता है। The air containing carbon dioxide is breathe out, और जो एयर जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो हमारी बॉडी से बाहर निकल जाती है। Whale does not take its oxygen from water, whale जो है वो पानी के अंदर से ऑक्सीजन नहीं लेती है, क्योंकि बाकी जो फिशेज होती हैं वो सारी पानी के अंदर जो घुली हुई ऑक्सीजन होती है उसका यूज़ करती है सांस लेने के लिए, लेकिन वेल जो है वो पानी के अंदर सांस नहीं लेती। It comes on the surface to take oxygen from air, वो हवा में यानी कि बाहर आती है, पानी से बाहर आती है कुछ टाइम के लिए और फिर बाहर से सांस लेकर यानी कि ऑक्सीजन लेकर वापस चली जाती है। फिश ब्रीथ थ्रू गिल्स, अब फिश कहाँ से सांस लेती है, गिल्स से, यानी कि लंग्स नहीं होती है, गिल्स होती है उनकी बॉडी में। Fish are blessed with gills to breathe, fishes की बॉडी में क्या होती है, गिल्स होती है जिनसे वो ब्रीथ करती है। Oxygen dissolve in water is taken in by the fish, oxygen पानी के अंदर से कौन लेता है, फिशेज लेती है। मैंने अभी आपको बताया कि फिशेज कहाँ से ऑक्सीजन लेती है, पानी के अंदर से ही। The fish take in oxygen through their gills from the water which is in the contact with their bodies. अब वो क्या होता है कि फिशेस पानी से सांस लेती हैं, वो उनकी गिल्स में जाता है और फिर उनकी बॉडी से टच होते हुए, and at the same time, और उसी वक्त क्या होता है जब वो पानी उनकी बॉडी से निकलता है, carbon dioxide in their blood is dispersed in the water.
अब क्या होता है? ऑक्सीजन उनकी बॉडी में चला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड उनकी बॉडी से निकल जाता है। Animals like crabs, prawns and oysters have gills to breathe. अब ये animals जो हैं, यानी कि ये तो फिशेस की बात थी कि वो गिल्स से सांस लेते हैं, उनके अलावा क्रैब्स, प्रॉन्स और ऑयस्टर्स जो हैं, ये कुछ ऐसे animals हैं जो गिल से ही सांस लेते हैं। नेक्स्ट है amphibians breathe through gills and lungs. अब एम्फीबियंस कौन होते हैं? ये ऐसे जानवर होते हैं जो पानी और ज़मीन पर दोनों जगह रहते हैं। तो ये सांस भी दोनों तरीके से लेते हैं। ये पानी के अंदर ये गिल से सांस लेते हैं और बाहर ये लंग्स से सांस लेते हैं। Tadpole breathe through gills. Tadpole कौन होते हैं? फ्रॉग के जो बच्चे होते हैं उन्हें टैडपोल्स कहते हैं। तो वो कहाँ से सांस लेते हैं? वो गिल से सांस लेते हैं, क्योंकि वो पानी में पैदा होते हैं तो उस टाइम वो पानी के अंदर ही रहते हैं और वो गिल से सांस लेते हैं। But an adult frog breathe through its lungs. लेकिन जो एडल्ट फ्रॉग होता है वो लंग्स से सांस लेता है कहाँ पर? लैंड में, यानी कि लैंड पर, and through the its moist skin under water. और पानी के अंदर वो अपनी मॉइस्ट स्किन से, यानी कि अपनी स्किन के थ्रू सांस लेता है। माइक्रोब्स और microscopic animals like amoeba and paramecium breathe through their skin. अब ये कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, यानी कि बहुत छोटे छोटे से जीव हैं जो अपनी स्किन से सांस लेते हैं। Earthworms also breathe through their skin. और अर्थवॉर्म जो होती है वो भी अपनी स्किन से सांस लेती है। Insect breathe through air tubes और होल्स। अब कीड़े जो होते हैं वो कहाँ से सांस लेते हैं? एयर, उनकी बॉडी में कुछ एयर ट्यूब्स होते हैं और कुछ होल्स होते हैं, कुछ छेद होते हैं जहाँ से वो सांस लेते हैं। There are a large number of holes on the bodies of insect. बहुत सारे होल्स होते हैं किसी भी इंसेक्ट की बॉडी पर, थ्रू which they breathe, जहाँ से वो सांस लेते हैं। These are called spiracles. तो इन छेदों को, यानी कि ये जो होल्स होते हैं उनकी बॉडी में, उनको क्या कहते हैं? Spiracles. These spiracles lead into network of branching tubes. अब यही जो स्पाइरेकल्स यानी कि ये जो छेद हैं, ये ट्यूब्स यानी कि कुछ पाइप जैसे होते हैं उनकी बॉडी के अंदर, वहाँ से पास हो रहे होते हैं उनकी बॉडी के अंदर तक। कॉल्ड the ट्रैके, इसको क्या कहते हैं? ट्रैके कहते हैं। Because of the contraction of the body muscle, body muscles, air is pumped into the tubes. फिर क्या होता है, उनकी बॉडी से जो एयर है वो ट्यूब्स के अंदर से चली जाती है, यानी कि उन छेदों से, उन स्पाइरेकल्स से ट्रैके के थ्रू अंदर जाती है। And then carried out to all, to all tissues, और फिर वो उनकी बॉडी से बाहर चली जाती है। The tissues take in oxygen. Tissues क्या करते हैं, वो ऑक्सीजन को ले लेते हैं उनकी बॉडी में, and give out the carbon dioxide in the tubes, और फिर उन्हीं ट्यूब्स में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ देते हैं। अब है मूवमेंट animals. अब मूवमेंट क्या है कि जो जानवर है वो कैसे मूव करते हैं, यानी कि कैसे चलते फिरते हैं। Animals move from one place to another in search of food, shelter and to protect themselves from their enemies. अब animals मूव करते क्यों हैं? ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह जा सके। क्यों? खाने की खोज में, शेल्टर यानी कि किसी जगह की खोज में जहाँ पे वो रह पाएँ।
और अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके किसी एनिमी से, यानी कि किसी दुश्मन से, यानी कि अब उनका शिकार करने के लिए कोई दूसरे जानवर होते हैं तो उनसे बचने के लिए भी वो इधर से उधर जाते हैं। Most land animals have four limbs. काफ़ी सारे animals जो हैं उनके फोर लिम्स हैं, चार लिम्स होते हैं। अब लिम्स क्या होते हैं? जैसे आपके हाथ और पैर हैं, उसी तरह animals के भी जो हाथ पैर होते हैं उनको लिम्स कहते हैं। टू एट the back, तो पीछे की तरफ दो होते हैं, आर कॉल्ड हिंड लिम्स। जो, जो पीछे की तरफ है उन्हें हिंड लिम्स कहा जाता है। आगे जो होते हैं उनको फोर लिम्स कहते हैं। इसमें लिखा नहीं है लेकिन मैं आपको बता रही हूँ। हिंड लिम्स पीछे की तरफ होते हैं और फोर लिम्स कहाँ होते हैं? आगे की तरफ। मैमल्स, अब मैमल्स कौन से हैं जो मूव करते हैं, यानी कि मैमल्स कैसे मूव करते हैं? Animals like cow, horse, tiger, cat, dog etcetera use their four limbs. अभी मैंने आपको बताया फोर लिम्स क्या होते हैं। अब यहाँ पर ये जो फोर लिम्स है ये आपका आगे वाले पैरों के लिए नहीं है, ये आपके चारों पैरों के लिए है। दूसरे फोर लिम्स की स्पेलिंग में एफ ओ आर ई आता है, याद रखिएगा, ठीक है। अब जो जानवर है, काउ है, हॉर्स है, टाइगर है, ये अपने चारों पैरों का इस्तेमाल करते हैं मूव करने के लिए। While man and kangaroo are the mammals who use two limbs to move. और इसके अलावा जो दो मैमल, ये मैमल्स जो हैं, कंगारू है या आदमी है, इंसान है, इंसान भी मैमल्स में आते हैं, तो ये जो हैं ये अपने टू लिम्स का यूज़ करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, दो पैरों से चलते हैं, उसी तरह कंगारू भी अपने दो पैरों का इस्तेमाल करता है मूव करने के लिए। Bat is also a mammal but it can't walk on limbs, it has wings to fly. अब एक और मैमल है जो कि क्या है, बैट है। ये एक ऐसा मैमल है जो उड़ सकता है लेकिन ये चल नहीं सकता, क्योंकि इसके जो पैर होते हैं बहुत ज़्यादा, उसके पैरों जो हैं वो चलने लायक नहीं होते, वो सिर्फ उड़ सकता है। नेक्स्ट बर्ड्स। अब बर्ड्स कैसे मूव करते हैं? तो birds are the most beautiful species among animals. जो बर्ड्स हैं वो अब हमारी आ, सभी animals में सबसे ब्यूटीफुल स्पीशीज़ हैं। Birds have wings which help them to fly. Birds के विंग्स होते हैं जो उनको उड़ते में, उड़ने में हेल्प करते हैं। The wings have feathers. Wings में क्या होते हैं? फीदर्स होते हैं, कुछ पंख से होते हैं। बर्ड्स have hind limbs. अब बर्ड्स के क्या होते हैं? हिंड लिम्स। जैसे अभी मैंने आपको बताया फोर लिम्स और हिंड लिम्स। हिंड लिम्स क्या होते हैं? पीछे वाले होते हैं, यानी कि इनके हिंड लिम्स होते हैं दो। Birds can perch, hop, walk, run with their hind limbs. क्या कर सकते हैं? वो कूद सकते हैं, वो चल सकते हैं, वो फुदक सकते हैं अपने हिंड लिम्स से। Some birds like ostrich, kiwi, duck and emu can't fly. अब ये कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जो उड़ नहीं सकते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रिच है, कीवी है, डक है, ईमू है। ये ऐसे बर्ड्स हैं जो उड़ नहीं पाते, या तो इनके पास विंग्स होते नहीं हैं और अगर होते हैं तो वो ऐसे होते हैं जिनसे वो उड़ नहीं पाते। They walk on the ground, वो सिर्फ ग्राउंड पर वॉक करते हैं। These are flightless birds. तो इनको क्या कहते हैं? फ्लाइटलेस बर्ड्स कहा जाता है। फ्लाइट मतलब उड़ना, तो ये फ्लाइट नहीं कर पाते इसलिए फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं ये।
They vary in colour vary ये ज़्यादा वाला वेरी नहीं है। वेरी मतलब different they vary in colour वो कलर में डिफरेंट हो सकते हैं साइज़ में हो सकते हैं और बिहेवियर में भी अलग हो सकते हैं। But all of them have similar body forms लेकिन उनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो सिमिलर यानी कि एक जैसा ही होता है। नेक्स्ट है इंसेक्ट अब इंसेक्ट कैसे मूव करते हैं? Insect form the largest group of animals living on land पूरे लैंड पर सबसे ज़्यादा इंसेक्ट पाए जाते हैं। चाहे वो लैंड पर हो, चाहे वो वाटर में हो, चाहे वो एयर में हो, सबसे ज़्यादा इंसेक्ट पाए जाते हैं। इंसेक्ट्स हैव सिक्स लेग्स अब इंसेक्ट के कितने लेग्स होते हैं? सिक्स होते हैं। अभी आपने देखा कि मैमल्स के दो होते हैं। सॉरी जैसे आपने देखा ह्यूमन है, कंगारू है, इनके दो ही लेग्स होते हैं। बर्ड्स के दो लेग्स होते हैं और कई सारे animals हैं जिनके चार लेग्स होते हैं। तो इंसेक्ट जो होते हैं, इनके सिक्स लेग्स होते हैं। इंसेक्ट लाइक आंट्स जैसे कि चींटियाँ होती हैं, कॉकरोचेस होते हैं, ये अपने लेग्स का इस्तेमाल करती हैं वॉक करने के लिए। इंसेक्ट जैसे कि बेडबग्स एंड लीस लीस क्या होते हैं? जुए जो होते हैं। Use their legs to crawl on the ground अब ये क्या करते हैं? अपने पैरों का इस्तेमाल किसके लिए करते हैं? क्रॉल करने के लिए, रेंगने के लिए। Grasshopper uses it its legs hind legs for hopping अब ये जो ग्रास हॉपर है अपनी लंबी लंबी हिंड लेग्स को, यानी कि पीछे वाली लेग्स को क्या करता है? हॉप यानी कि कूदने के लिए इस्तेमाल करता है। सम इंसेक्ट जैसे कि वॉस्प है ग्रास हॉपर्स है बटरफ्लाइज हैं have a pair of wings to fly अब इनके पास विंग्स भी होते हैं उड़ने के लिए। इंसेक्ट जैसे कि dragon fly can not fold their stretched wings अब कुछ इंसेक्ट ऐसे हैं जैसे कि ड्रैगन फ्लाई है, ये अपने जो विंग्स हैं उनको फोल्ड नहीं कर पाता। जैसे आपने बर्ड्स को देखा है, वो जब उड़ती हैं तो वो अपने विंग्स को फैला लेती हैं और जब उन्हें बैठना होता है तो वो अपने विंग्स को नीचे कर लेती है। लेकिन ड्रैगन फ्लाई जो है, ये अपने विंग्स को नीचे नहीं कर पाती, उसके वैसे ही रहते हैं जैसे वो उड़ने, उड़ते वक्त होते हैं। However, grasshopper, locust and crickets can fold their wings when not in use. लेकिन ये ऐसे इंसेक्ट हैं जो अपने विंग्स को फोल्ड भी कर सकते हैं जब यूज़ में नहीं होते। वाटर animals इन्हें एक्वेटिक animals भी कहते हैं। वाटर animals जो होते हैं, जो पानी में रहते हैं, उनको एक्वेटिक animals भी कहा जाता है। Fish and whales possess fins अब फ़िश और जो वेल्स हैं, उनके पास फिन्स होती हैं। फिन्स क्या होती हैं? जो उनके छोटे छोटे से साइड में जो पंख होते हैं, इनको फिन्स कहते हैं। एंड अ स्ट्रॉन्ग टेल एक टेल होती है strong C to move in water ताकि वो पानी में इधर उधर मूव कर पाए। The two pair of fins are use to move forward ये जो दो फिन्स होती हैं इनकी, ये आगे की तरफ़ जाने के लिए होती हैं। A frog has longer hind limbs अब जो फ्रॉग होता है, उसके हिंड लिम्स यानी कि पीछे के जो पैर होते हैं, वो थोड़े से लंबे होते हैं विच हेल्प इन जंपिंग ताकि वो जंप कर सके, कूद सके।
फ्रॉग या हॉप कर सके, यानी कि फुदक सके। Frog also has webbed feet to swim. अब जो फ्रॉग्स होते हैं इनके फीट यानी कि इनके जो पैर होते हैं ये वेब्ड होते हैं। वेब्ड मीन्स जो इनके पैर होते हैं उनकी जो फिंगर्स होती है उनके बीच में वो जुड़े हुए होते हैं स्किन से। Penguins are peculiar birds found in Antarctica region near South South Pole. Penguins ऐसे बर्ड्स हैं जो अंटार्कटिका रीजन में पाए जाते हैं, साउथ पोल में पाए जाते हैं। They are about one metre tall, ये वन मीटर लंबे होते हैं। They do not fly, ये उड़ नहीं सकते, but use their short wings as flipper for swimming. लेकिन ये अपने जो विंग्स हैं उनको तैरने के लिए यूज़ करते हैं। फ्लिपर्स मीन्स जैसे आपने देखा है जब बोट चलती है तो उस टाइम पर क्या करते हैं, नाव चलाने के लिए वो क्या यूज़ करते हैं, फ्लिपर्स का यूज़ करते हैं उसको नाव को आगे बढ़ाने के लिए, जिसे चप्पू कहते हैं। तो उसी तरीके से फ्लिपर्स यानी कि उसी की तरह से वो अपने विंग्स को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है reptiles. Reptiles like lizard, crocodile, snake use various forms of locomotion. अब ये अलग तरह के लोकोमोशन यानी कि मूवमेंट शो करते हैं from one place to another place. Some of them use their legs, कुछ अपने पैरों का इस्तेमाल करते हैं। Some use scaly skin to move by crawling, और कुछ अपनी स्केली यानी कि धारी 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 वाली स्किन का यूज़ करते हैं क्रॉल करने के लिए यानी कि रेंगने के लिए। Crocodile and geckos have four short limbs to crawl. Crocodile और गेकोज जो होते हैं इनके छोटे छोटे लिम्स होते हैं क्रॉल करने के लिए। A snake uses its scales to crawl with the help of strong muscular system and flexible backbone. अब क्या होता है, इनकी बॉडी में एक सिस्टम होता है, मस्कुलर सिस्टम होता है, यानी कि इनकी जो नीचे स्केल्स होते हैं, लाइंस होती हैं, उनमें मूवमेंट करने की मूवमेंट करने का तरीका उसी से आता है, यानी कि वो उसकी वजह से ही मूव कर पाते हैं। वो उनको पैरों की तरह इस्तेमाल करते हैं, जो उनकी मसल्स होती हैं नीचे की तरफ, स्केल्स जो होते हैं। नेक्स्ट है मैन। अब इंसान कैसे मूव करता है? Man is a terrestrial animal. Man कैसा है, एक ऐसा जानवर, सॉरी, एक ऐसा इंसान है जो ज़मीन पर रहता है। Man uses his one pair of limbs, वो अपने एक पेयर ऑफ लिम्स का इस्तेमाल करता है, यानी कि अपने दो पैरों का यूज़ करता है to support his body. This is why, इसीलिए अनलाइक अदर animals, दूसरे जानवरों की तरह नहीं, man has an erect posture. Man का जो है वो एक अलग ही पोस्चर है। Man can hold things with the help of thumb. Man जो है अपने थंब यानी कि अपने अंगूठे के इस्तेमाल से चीज़ों को पकड़ सकता है। Man is the most developed creature on the earth. Man जो है वो सबसे ज़्यादा डेवलप यानी कि सबसे ज़्यादा विकास, विकसित क्रीचर यानी कि जीव है हमारी पूरी अर्थ पर। Man use his brain to control other creatures. Man जो है अपने ब्रेन का इस्तेमाल करता है चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए। अब man is categorized in mammals. Man को किसमें कैटेगराइज किया जाता है? मैमल्स में, क्योंकि ये अंडे नहीं देते हैं। नेक्स्ट, माइग्रेशन अमंग animals. अब animals में माइग्रेशन कैसी होती है, यानी कि वो एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाते हैं। अब मूवमेंट चलने का तरीका तो हमें पता चल गया कि कैसे चलते हैं, लेकिन जाते क्यों हैं आखिर वो। Migration is defined as the movement of animals from one region to another in response to change in weather, habitat और अवेलेबिलिटी ऑफ फूड। अब माइग्रेशन को किस तरह से डिफाइन किया जाता है, इसका मतलब ये होता है कि जो animals है वो एक जगह से, एक रीजन से, एक एरिया से दूसरी जगह पर क्यों जाते हैं। Response to change in weather, अगर वेदर चेंज हुआ है उसकी वजह से, यानी कि कुछ कुछ animals या बर्ड्स ऐसे हैं जो ज़्यादा ठंड बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो जब एक जगह पे ठंड होती है तो वो उस जगह को माइग्रेट कर देते हैं, उस जगह से चले जाते हैं किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे वो आसानी से रह सकें। हैबिटेट और अवेलेबिलिटी ऑफ फूड, या हैबिटेट यानी किसी शेल्टर के लिए, अपने घर के लिए, अपने रहने की जगह के लिए और फूड के लिए, खाने के लिए, खाने की खोज में। Many times animals also migrate because of natural calamities. अब कई बार क्या होता है, जो animals हैं वो माइग्रेट करते जाते हैं किसकी वजह से? नेचुरल कैलेमिटीज़, यानी कि किसी प्राकृतिक आपदा की वजह से। प्राकृतिक आपदा क्या होती है, जैसे कि अर्थक्वेक आ गया, भूकंप आया, सूखा पड़ गया, उनको पानी नहीं मिल रहा वहाँ पे, या बाढ़ आ गई, तो इस इन सबसे बचने के लिए भी animals एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। Birds migrate twice a year. Birds जो हैं वो साल में दो बार माइग्रेट करते हैं, during spring and autumn. However only some birds migrate. हालांकि क्या होता है कि कुछ ही बर्ड्स माइग्रेट करते हैं। These birds are called migratory birds. अब ये जो बर्ड्स हैं जो माइग्रेट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, इन्हें माइग्रेटरी बर्ड्स कहते हैं। The bird the birds that do not migrate, और जो बर्ड्स माइग्रेट नहीं करते उन्हें रेजिडेंट बर्ड्स कहते हैं। क्या कहा जाता है उन्हें? रेजिडेंट बर्ड्स, यानी कि वो अपनी ही जगह पे रहते हैं। रेजिडेंस क्या होता है? रेजिडेंस मतलब एक एड्रेस होता है, जैसे आपके घर का होता है, आपसे पूछा जाता है रेजिडेंस बताइए अपना, तो रेजिडेंस क्या होता है? एड्रेस, यानी कि एक ही जगह पे रहते हो, जहाँ परमानेंट जगह पे रहते हो। तो जो बर्ड्स एक ही जगह पे रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं? Resident birds. Some birds from other countries like storks, Siberia, cranes and mallard duck visit India every winter. अब कई सारे बर्ड्स हैं जो यहाँ पर इंडिया में विज़िट करते हैं हर सर्दियों में, क्योंकि वो दूसरी जगह को अगर वो बर्दाश्त नहीं कर पाते, उस चीज़ को नहीं, उस जगह पर रह नहीं पाते, तो वो माइग्रेट करके हर साल यहाँ आते हैं हर सर्दी में। अब यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट है, इसको भी हम पढ़ते हैं। इन्फोजोन जो है, it is interesting to know that certain insect like honey bees, wasp and ant share their work by division of labour. अब ये चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग है, जैसे हम लोग ह्यूमंस जो होते हैं काम को बांट देते हैं एक दूसरे में कि ये वाला काम हम करेंगे, वो वाला हम करेंगे, ताकि काम जो है थोड़ा सा कम लगे। उसी तरह जो ये जो इंसेक्ट हैं, हनी बीज हैं, वॉस्प हैं, आंट्स हैं, ये भी क्या करती है, अपने काम को शेयर करती हैं, लेबर यानी कि काम को शेयर करती हैं ताकि काम थोड़ा सा कम हो जाए उनके लिए। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है।